खुशामदीद दोस्तों today we are going to start episode number 14 of Turbat-e-Dil अज़ Mannat Shah. ये क्या हरकत थी ईशु? उसके होश में आते ही वो उस पर बरस पड़ा था। क्यों? मैंने क्या कर दिया अब? उसने नकाहत ज़दा लहजे में कहा था। मुझसे प्रॉब्लम मुझसे प्रॉब्लम था ना तुम्हें? मेरे करीब होने से प्रॉब्लम था ना? तो खुद को क्यों तुमने अजियत दी? खुद को क्यों मारने की कोशिश की? क्यों? और ओवरडोज ली तुमने? हाँ उससे अच्छा था मुझे मार देती। अरहाम ने झटके से उसे खींच कर करीब करते गुस्सीले लहजे में उस पर गरजते कहा था, मैंने ओवरडोज नहीं ली अरहाम, मैं क्यों अपनी जान की खुद दुश्मन खुद ही दुश्मन बनूँगी? मुझे नहीं पता था कि ये सब कैसे हुआ। उसने उसकी गिरफ्त में मचलते उसकी जानलेवा तेवर पर अपना लहजा हती हत्ती अलमकान नर्म करते कहा था, तो तुम्हें वॉमिट और नींद की ओवरडोज किसने दी? तुम जानती भी हो कितनी बुलंदी पर थे हम? अगर ज़रा सा भी तुम्हारा कदम लड़खड़ाता या फिर अगर मैं पास न होता तो सोचा था कि क्या हो सकता था? इमेजिन, मेरी सोच कर ही जान निकल रही है। इस बार वो दहाड़ा था दिल के हाथों मजबूर होकर। मुझे नहीं पता अरहाम, मैंने जस्ट शेक पिया था फ्लाइट पर जाने से पहले, और जिसने भी किया है मेरे साथ ये सब, वो तुम्हें मुझसे दूर कर दूर रखना चाहती है। और क्या पता कहीं तुमने ही तो कि मैं मर जाऊं और तुम्हें और रोमान के साथ। Shut up, just shut up, तुम्हें इतनी आसानी से नहीं मारूंगा। वो मार मारूंगा कि तुम्हारा हर पल जानलेवा बन जाएगा। बहके बहकेगा, मसहूर होगा और फिर तपेगा मेरी कुर्बत से। इतनी आसानी से अरहाम तारिक तुम्हें खुद से मस मसरूद होने नहीं देगा। उसकी नाक के साथ नाक जोड़े उसकी सांस इनहेल करते पीछे हाथ ले जाकर उसकी गर्दन उसकी गर्दन के बालों को पकड़ते उसने उसके जिस्म में एक सेकंड की अपनी कुर्बत और अपनी नज़दीकी से लर्ज़ा तारी कर दिया था और वो कांप उठी थी उसकी झुलसती सांसों की तपिश से जो पूरे चेहरे में सुर्खियां सुर्खियां घोल गई थी। हाँ हाँ प्लीज़, कोई आ जाएगा, ये हॉस्पिटल है, रूम में नहीं है हम। थरथराते कांपते लबों से वो बस इतना ही कह पाई थी। सो I don't care, आता है तो आए, भाड़ में गए सब, उसने तनफ़्फ़ुर से कहा था उसके थरथराते लबों को फोकस करते।
हाम। उसने उसकी नज़रों के कड़े तेवरों के साथ अपने लब पर फोकस करते देखते खुश्क हलक से ज़बान फेरती कहा था। जबकि उसका दूसरा रेंगता हाथ कमर पर जानलेवा बहकी बहकी वेव्स बनाते पूरा हलकान किए हुए था। सांस हल्क में अटक गया था। चेहरे के रंग सहम गए थे। वजूद पल भर में सिमटा था जब उसके लब अपने कान के पास महसूस हुए थे। तड़प कर उसने उसके दोनों कांधों को मजबूती से थाम कर शर्ट को मजबूती से भींचा था। क्या हुआ ईशू? मरना नहीं क्या? अभी से दहल रही हो, कांप रही हो, अभी तो सफ़र शुरू भी नहीं हुआ। उसके कान की लौ को दांतों तले पूरी शिद्दत से दबाते गंभीर लहजे में कहा था। I hate you Ham, I really hate you. उसकी शर्ट को मुट्ठियों में जकड़े उस मीठे दर्द पर सी करती जानलेवा गुस्ताखी पर हया से सुर्ख होती नम आंखों से उसे सितमगर को की पनाहों में छिपती वो कांपते हुए कह रही थी। बदले में वो उस पर झुका था और वो भी उसकी मोहब्बत उसके लम्स में उसका साथ देने लगी थी। और अब उसके सीने में छुपी लंबे लंबे सांस लेती हाँफ रही थी। Are you okay crow? उसकी बाहों का घेरा अपनी कमर में तंग होते उसकी सांसों को मुतास्सिर होते देख अपनी मोहब्बत और चाहत से वो खुद भी उसे अपने आप में समोए गंभीर लहजे में पूछ रहा था। नो। सर नफ़ी में हिलाती हया से सुर्ख होती वो शर्म के सारे पहरे हटाती सिमट गई थी। अभी तो मेरा क्रो मुझे कह रहा था कि कोई आ जाएगा, हॉस्पिटल है और अब खुद। उससे पहले और कुछ कहता वो उसके होठों पर अपना हाथ रख गई थी जिसे उसने पल भर में अपने होठों से खराश बख्शा था। हाम, जाएं आप यहाँ से। कुछ देर की खामोशी के बाद वो अपनी सांसों को हमवार करती बोली थी, जितने पहरे बिठाने हैं बिठा लो, एक बार वापस चलो फिर ये पहरे खुद तोड़ूंगा। उसके माथे पर लब रखते उसके बालों को ठीक करते वो गंभीर सरगोशी करते उसके पास से उठा था और बाहर चला गया था। क्यों मैं पिघल जाती हूँ हाम आपके कुर्बत में? क्यों मैं खुद पर पहरे नहीं बिठा पाती? जबकि मैं जानती हूँ कि आप सिर्फ और सिर्फ मेरी रुसवाई की वजह हैं। नफ़रत है मुझे खुद से, नफ़रत है इन कमज़ोर लम्हों से जो मुझे झुका देते हैं, कमज़ोर कर देते हैं। I hate you Ham but still love you. अपना चेहरा दोनों हाथों में छुपाए वो फूट फूट कर रो दी थी। दिल कर रहा था खुद को गायब कर दे वहां से या अपनी सांसें खींच खींच फेंक जिनमें से उसके तिलस्म की खुशबू अभी तक आ रही थी। वो वो जादूगर था और वो उस जादू की एडिक्टेड। पलों में, मिनटों में, सेकंडों में वो उसके पोर पोर पर तिलस्म फूंकता था और वो इन लम्हों की कैदी बन जाती थी। मिटा रही थी मुझे तर्ज इंतहा उसकी। मैं किसकी जान बचाती, खुद अपनी या उसकी?
उदास किस लिए रहती थी, रूठती क्यों थी? कभी ना खुलती मुझ पे कोई अदा उसकी, न मैंने कोई सदा उसकी दी न वो लौटा। मेरी अना के मुकाबिल ही रही अना उसकी। मैं उसको खराज मोहब्बत अदा करूँगी ज़रूर, ज़रा मैं याद तो कर लूँ कोई वफ़ा उसकी। वो चंद लोग जो मेरी तरफ थे क्या करते, इधर तो एक खुदाई थी हमनवा उसकी। Next scene. सर पता चल गया है, उस लड़की की तस्वीर मैंने सेंड कर दी है आपको। और कोई हुक्म मेरे लायक? फ़ोन पर मौजूद बंदे ने कहा था उससे। गुड। नहीं, और कोई काम हुआ तो मैं तुम्हें लाजमी बताऊंगा। रखता हूँ। बीरबल ने कहते ही फ़ोन रखा था और फिर व्हाट्सएप ऑन करके फ़ोन पर जगमगाती हंसती मुस्कुराती लड़की की तस्वीर देखकर वो कितनी देर जानदार कहका लगाकर हंस रहा था। हा हा हा, मरेंगे सब मरेंगे, एक एक करके, और फिर एंड पर तुम्हारा कोई भी अपना तुम्हारे पास नहीं बचेगा। Just you and me. Birbal plus Zoisha, Zoisha plus Birbal. उसने होठों को गोल करते तस्वीर में ही जोइशा की तस्वीरें आंखों के सामने लाते फ्लाइंग किस उछाली थी। मगर मगर सबसे पहले ये लड़की मरेगी। ओ बेचारी, उसने मोबाइल स्क्रीन पर उभरती तस्वीर के चेहरे पर हाथ फेरते कहका लगाते कहा था। Next scene. तुमने ईशाल की ड्रिंक में डोज डाली थी? ज़ैनब ने हमना के सामने आते पूछा था। तुम मुझसे बेवकूफ़ों वाले सवाल मत पूछा करो, उसने नाक चढ़ाते भौहें उचकाते हुए कहा था। तो मेरा अंदाज़ा ठीक था। क्या तुम किसी को मारे बगैर इसे हासिल नहीं कर सकती? क्या तुम अपने साथ साथ मुझे डुबोना बंद करोगी? वो हलक के बल चीखी थी। डियर सिस्टर, कहाँ दर्द उठ रहा है? ओ, तुम स्केयर्ड हो अपने रिलेशन की वजह से। तो मुझे इतना बताओ, क्या तुम्हारा रिलेशन बन गया है जो तुम उसके डूबने से खौफजदा हो? अरसम सुल्तान चौधरी तुम्हें घास नहीं डालता और तुम उसके आगे आगे बिछ बिछ जाती हो। उसने हिकारत अमेज़ लहजे में उससे डबल आवाज़ में चिल्लाते हुए कहा था, जहां कमरे की सरगोशी में उसकी आवाज़ से अच्छा खासा अरताश पैदा कर दिया था। ज़ैनब ने बेयकीनी से उसे देखा था जो हर हद पार करती कर जाती थी अपने जुनून में। अपने बारे में क्या ख्याल है? क्यों दिल जला रही हो अपना? मेरी मानो तो अरहाम को ख्याल दिल अरहाम का ख्याल दिल से निकाल दो अब। अब वो मैरिड है, जबकि अरसम की लाइफ में तो कोई तीसरा नहीं है। एक खाली मर्द की ज़िंदगी को कैसे रंगों से भरना है मैं जानती हूँ, जबकि तुम तो उसकी ज़िंदगी के रंग उड़ाने की कोशिश कर रही हो जो पहले से ही रंगों से खेल रहा है। उसने उंगली बजा नचा नचा कर उसे हकीकत का आईना दिखाते हुए कहा था। मेरी मानो तो पीछे हट जाओ, अपने लिए तुम अब कुछ नहीं कर सकती। बेहतर है मेरी ज़िंदगी की खुशियाँ भी मत छीनो।
इस बार उसने लहजे को नर्म किया था उसकी तरफ देखते। Impressive, very impressive. I like your speech. अब बात मेरी मोहब्बत की नहीं है डियर बहन, अब बात मात की है। उस शिकस्त के मज़ेदार तमाचे की जो इतनी ज़ोर से अरसम सुल्तान चौधरी के मुंह पर लगेगा कि सालों तक ना वो उस थप्पड़ की गूंज भूल पाएगा और ना ही उसकी वहशत ज़दा निशान को अपने गाल से मिटा पाएगा। वो पत्थर बनकर उसके सामने उसके सामने पड़ूंगी कि वो औंधे मुंह गिरेगा और फिर कभी नहीं उठ पाएगा। वो कदम कदम चलती उसके पीछे आकर खड़ी हुई थी और फिर पीछे से उसके कांधों को थाम कर चट्टानों जैसे सख्त अल्फाज अदा किए थे, एक एक लफ्ज़ पर जोर देते। तुम्हें लगता है तुम ऐसे कर पाओगी? इन वहमों और गुमानों में से बाहर निकलो जिनको साथ लिए तुम अपने साथ साथ मुझे भी उजाड़ रही हो। अभी अभी तो अरसम के पास तुम्हारे खिलाफ सबूत नहीं है, उसके बावजूद वो तुम्हारी हालत कैसे पतली कर देता है, सोचो। हमना ज़रा अल्लाह अगर उसको सबूत मिल गए तो क्या तुम सर उठाकर जी पाओगी? उसने अपने कांधे छुड़ाते झटके से उसके पास से पीछे होते कहा था। कोई बात नहीं, मैं ना जी पाई तो अरहाम, इशाल और अरसम इन तीनों को भी नहीं जीने दूंगी। अगर मैं मर गई तो ये तीनों भी साथ मरेंगे मेरे। एक ना शद, दो ना शद, तीन ना शद, चार शद। सही। और तुम इंजॉय करना हमारे जनाजे को। वैसे I know that बहन से ज़्यादा तुम अरसम के जाने पर रोगी, मगर खैर कोई बात नहीं, तब भी कफन के पीछे लिपटी मेरी लाश तुम्हारी खुशियों के मातम पर खिलखिलाकर हंसेगी। ज़िंदगी से भरपूर कहका लगाती, अपने बाल झटकती, उसे अंदर तक सुलगाती वो रूम से बाहर निकली थी। Next scene. Ihab, are you okay? वो दोनों ईशाल को रूम में छोड़कर इहाब के रूम में आए थे, मगर खिड़की के पास खड़े बादलों को घूरते उसकी नम आंखें देखकर वो दोनों ठिठक गए थे। यस, ऑलवेज ओके। उसने गर्दन में उभरी हड्डी को आंसुओं के साथ झटक झटके में मारूम किया था। You missed her, Arham ने उसके सामने खड़े होते कहा था। बैडली। उसकी आवाज़ में नमी घुली हुई थी। तुम भूल नहीं सकते उसे, समझो वो तुम्हारी लाइफ में आई ही नहीं थी कभी। अरसम ने सर्द आह भरते हुए कहा था। नहीं भूल सकता अरसम, एक होता है अपने चाहने वालों का मर जाना और एक होता है उनका हमेशा हमेशा के लिए छोड़ के चले जाना। पहले किस्में पहले।
केस में वो इंसान कभी वापस नहीं आएगा, ये कहकर हम अपने आप को समझा लेते हैं, जबकि दूसरे केस में भूल जाना बिल्कुल आसान नहीं, जैसे कि मैं। हम उसके लिए कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन उसका दर्द नहीं बांट सकते। वो दर्द जो मुझे देखकर उसकी आंखों में सिमटा था, वो दर्द जो उसे देखकर मेरी आंखों में सिमटा था। ज़िंदगी हमें इतने वहशतज़दा लम्हात क्यों सौंपती है कि बेबसी की परछाइयाँ भी ग़म में तहलील होने से डरती हैं, दूर भागती हैं और ग़म बेहिजाब कर देता है आंखों के बेबस कर के आंखों को बेबस करके। मोहब्बत कसूरवार थी या मेरे गिर्द उसकी प्यार की खुमारियाँ, मैं आज तक समझ ही नहीं पाया। वो अता थी रहमत, राहत, सुकून, क़ल्ब और फिर मुझसे एक पल में सब छीन लिया गया। आज एक ऐसा बंजर दरख़्त बनकर खड़ा हूँ जो खुद के ग़म के लिए भी काफ़ी नहीं। पैंट की जेबों में हाथ डाले अपनी आवाज़ में घुली नमी पर काबू पाते पाने की हत्ती अलमकान कोशिश करते वो एक ट्रांस की कैफियत में खुद को बयान कर रहा था। इहाब। अरहाम ने तड़प कर उसे सीने से लगाया था जबकि अरसम का जिस्म अंदर तक तड़पा था उसके ग़मज़दा लफ्ज़ सुनकर। उसका बस नहीं चल रहा था कि किसी तरीके से वो इस लड़की का हाथ पकड़कर खींचकर लेकर आए और इहाब के सामने खड़ा कर दे और फिर पूछे इससे कि क्या मिला उसे मेरे जीते जागते भाई के अंदर वीरानियां भर के। दो घंटे में फ़्लाइट है हमारी, बता देना सबको। अरहाम को इहाब को तसल्लियाँ देते देख वो अपने अंदर के इश्तिआल पर काबू पाते वहां से निकला था। अरहाम, मैं कुछ देर अकेला रहना चाहता हूँ। उसने अपने आंसू को साफ करते अरसम के जाते ही अरहाम से कहा था और अरहाम भी उसकी हालत के पेश नज़र चुपचाप वहां से चला गया था। मंतहा रोहेल, तुम्हारी कमी मेरी हर सांस के साथ मुझे आज़माइश आज़माई आज़माती है। काश कि किसी रास्ते पर मुझे तुम मिल जाओ, समेट लो मेरे सारे दर्द को, उसने टूटे फूटे लफ्ज़ों से सिसकते हुए कहा था। कहकर गया था शायर वो पुराना, मर जाना पर कभी दिल ना लगाना। एक ना सुनी हमने, मरते गए हम, बहुत प्यार करते हैं तुझसे सनम, कसम चाहे ले लो खुदा की कसम। मंतहा रोहेल उसका वो जुनून बन गई थी जो जो जहर बनकर रगों में उतर रहा था और ऐसा जानलेवा जहर था जिसका इलाज सिर्फ और सिर्फ मंतहा रोहेल के लम्स था। इहाब रंधावा एक ऐसा फूल बन गया था जो पत्ती पत्ती बनकर बिखर गया था। अब बस उसका सूख कर रेज़ा रेज़ा होने का अमल बाकी था। इहाब रंधावा जान रहा था मोहब्बत क्या है। वो उसकी ज़िंदगी से निकल गई थी और वो अपने दिल को चीरती हुई तकलीफ़ के बावजूद लब्बैक कह रहा था। वो बिना किसी कसूर के उसकी ज़िंदगी से चली गई थी और वो उस पर सब्र करके अपने ही आंसू में बह रहा था। नेक्स्ट सीन। अरसम की कॉल थी, तीन घंटे तक उनकी फ़्लाइट लैंड कर जाएगी। फिर वो खुद तुमसे पूछेगा आकर तुम्हें मसला क्या है, क्यों तुम बात नहीं मानती मेरी। सवेरा रंधावा ने डांटने वाले लहजे में कहा था। आपने पार्टी बदल ली है ना? जो मेरे दुश्मनों से हाथ मिलाएगा मैं कभी उससे बात नहीं करूंगी, उसने रूठे लहजे में कहा था। अच्छा तो हाशिम तुम्हारा दुश्मन है? उन्होंने उसके रूठे रूठे अंदाज पर अपनी हंसी दबाते पूछा था। दुश्मन फिर भी हज़म हो जाते हैं फुप्पो, वो मुझे जहर जहर तरीन लगता है और वो बस मेरे सामने ना आया करे, जब सामने आता है तो दिल करता है शूट कर दूं उसे, या फिर चलती ट्रेन के आगे धक्का दे दूं, या फिर बस बस माशू, बहुत बुरी बात है, अब तुम अरसम के होने वाले साले के लिए ऐसा कहोगी। उन्होंने उसका इतना मिला जुला नफरत नामा सुनते उसकी बोलती बंद करवाते उसे अगली बात बताते हुए कहा था। व्हाट साला, मैं समझी नहीं कुछ। उसने मारे तजस्सुस के पूछा था। अरसम हाशिम की बहन को पसंद करता है और शादी करना चाहता है उससे, उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा था। व्हाट, क्या अरसम शादी के लिए मान गया है फुप्पो? कैसी है वो? क्या बहुत क्यूट है? ऑफ कोर्स, अरसम सुल्तान चौधरी को पसंद है, क्यूट तो होगी ही ना। आप रिश्ता लेकर गई फुप्पो? क्या उन्होंने हाँ कर दी है? क्या वो खुश हैं? क्या उन्होंने बस बस ब्रेक पर पाँव रखो लड़की। मैं रिश्ता लेकर गई थी, उन्होंने हाँ कर दी है, मगर शायद लड़की की रजामंदी नहीं, इसीलिए उसने सुसाइड अटेम्प्ट करने की कोशिश की, मगर वो बच गई है। इसी हॉस्पिटल के एक रूम में एडमिट है वो भी। उन्होंने तसल्ली से उसके सारे सवालों के जवाब देते हुए कहा था। व्हाट, क्या हाशिम की बहन ने सुसाइड की है? और उसके बावजूद वो मुझे लेने गया था? और फुप्पो ये भी तो हो सकता है उसने किसी और रीज़न की वजह से सुसाइड की हो। उसने उनकी बात सुनते शुरू से हैरान होते और फिर आखिर में थोड़ा लहजा दुखी करते हुए कहा था। हाँ हो सकता है, मगर ये तो उससे मिलकर ही पता चलेगा कि असल बात क्या है, उन्होंने उठते हुए कहा था। आप कहाँ जा रही हैं? सवेरा रंधावा को बाहर की तरफ कदम बढ़ाते हुए देख उन्होंने पूछा उसने पूछा था। तुम्हारी और डोना की डिस्चार्ज स्लिप बनवाने। तुम रुको, आती हूँ मैं, उन्होंने नरमी से कहा था और बाहर निकल गई थी। याहू, फाइनली मैं अपने घर चली जाऊंगी, कहते वो उछल कर नीचे उतरी थी। चलो फा। हम्म, फा तो तुम उस सुस्त कछुए के लिए हो।
हूँ फा नहीं फाहा। चलो फाहा सुस्त कछुए की बहन से भी मिल ही लिया जाए। ज़रा देखो तो मेरे शेर भाई को टक्कर टकराकर कौन सा पीस चुना है, जिसके लिए ज़िंदगी त्याग रही थी मोहतरमा। मगर जो भी है, दुल्हन तो तुम मेरे भाई की ही बनोगी। सीधे तरीके से नहीं तो फाहा सुल्तान चौधरी के तरीके से। उसने दोनों हाथों को झाड़ते कहा था, फिर पाँव में चप्पल उड़सकर रिसेप्शन पर गई थी। Excuse me ma'am, can you tell me Miss Zoisha Waleed Khan कौन से रूम में एडमिट हैं? उसने रिसेप्शनिस्ट से पूछा था। Yes ma'am, right side third room, receptionist ने बताया था। वो उसे स्माइल देती उसके रूम की तरफ बढ़ी थी। तुम? उसका दरवाजे को खोलता हाथ अंदर से आती आवाज़ पर रुक गया था। हाँ मैं। तुम्हें क्या लगा ये सब करके तुम मुझसे छुटकारा हासिल कर लोगी? हा हा हा। अब बस मज़ीद नहीं, यहाँ से दूर चलेंगे मैं और तुम। तुम्हारे भाई की नाक के नीचे से चुरा ले जाऊंगा मैं तुम्हें। अंदर से आती आवाज़ पर फाहा ठिठकी थी। ये आवाज़ तो। उसके हाथ कांपे थे और लफ्ज़ भी चेहरे के रंग एकदम बदला था। नहीं, ये वो सीरियल किलर नहीं हो सकता। उसकी आवाज़ तो बिल्कुल इस सीरियल किलर से मिल रही है। उसकी रूह तक कांप गई थी। वो बस याद करके, वो लम्स याद करके, वो दर्द, वो तकलीफ़ याद करके कि वो उस दिन मोमिन ने उसे दिए थे। एक बात याद रखना ज़ोइशा, अगर अरसम से निकाह किया तुमने तो खाल खींचकर चौराहे पर लटका दूंगा तुम दोनों की। वो खूंखार आवाज़ में दहाड़ा था। ज़ोइशा का पूरा जिस्म कांप रहा था। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि उस नक, नकाब के पीछे बीरबल की आवाज़ है तो क्या वो ज़िंदा है? मगर मोमिन ने तो कहा था कि वो मर गया है। डबडबाती नज़र कांपते जिस्म के साथ वो बस करीब अलमग अलमर्ग थी। कुछ देर पहले ही तो हाशिम उससे उसे बना बात किए उसे देख के चला गया था। वो जानती थी वो नाराज़ है और फिर मिसेस दुराब, उन्होंने भी उसकी सेहत की तसल्ली करते उसकी झलक देखी थी और बिना बात किए चली गई थी। उसकी ज़िंदगी के दो अहम हिस्से उसकी इस बेवकूफ़ाना हरकत की वजह से उससे खाइफ थे और वो चाहते हुए भी कोई अपने हक में सफाई नहीं दे सकी थी उनको, क्योंकि जाने अनजाने में ही सही वो अपने प्यारों को तकलीफ़ दे गई थी, उनका बहुत बड़ा नुकसान करने जा रही थी। वो अभी उस कश्मकश में सोच ही रही थी कुछ के बाहर से डॉक्टर और को बाहर से डॉक्टर ओवरकोट पहने चेहरे पर मास्क चढ़ाए वो उसके रूम में आया था और वो तो उसकी सब्ज़ आँख देख कर ही खौफ़ज़दा हो गई थी। हैरत बेयकीनी से उसकी आंखें फैल गई थी और फिर उसकी आवाज़ ने उसको यकीन पर मोहर सबत कर दी थी। और अब मोमिन जो शादी का सवाल उसके सामने लेकर आया था और उसे अपनी जान तक लेने पर मजबूर कर गया था, अब वही सवाल बीरबल उसके सामने ले खड़ा था। यानी जिन वसवसों, अंदेशों और खौफ से वो भाग रही थी, उन्हीं वसवसों और अंदेशों और खौफ ने जैसे उसकी ज़िंदगी मौत से खींचकर फिर से उस मुश्किल में डाल दिया था। कौन हो तुम? तुम वैसे सीरियल किलर हो ना जिसने लाखों लड़कियों की जान से खेला है? वही हो ना जिसने मुझ पर अटैक किया था? वो तेज़ी से दरवाज़ा खोलती उस तक पहुंची थी और उसके पेट पर टांग मारी थी। उससे पहले कि वो दूसरी टांग उठाकर उस हिट करती उसे हिट करती, वो पहले ही उसके अगले वार के लिए संभल चुका था। जब ही उसकी टांग को काबू करते एक हाथ से उसकी बाजू मरोड़कर अगले ही लम्हे उसकी बाजू को दबोचे उसकी पुश्त के साथ लगाकर उसको बिल्कुल अपने काबू में कर लिया था। छोड़ो, छोड़ दो उसे, जोइशा ने कांपते हुए कहा था। आह, Faha Sultan Chaudhry, the great spy, तुम्हारी तलाश में भटकने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी मुझे, तुम तो खुद चलकर मेरे पास पहुंच गई हो, उसने शोख लहजे में कहा था। मुझे भी तुम्हारी तलाश में भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ी, तुम्हारी गर्दन अपने हाथों से मरोड़ूंगी, उसने खुद को छुड़वाने की कोशिश करते हुए कहा। हा हा हा, रियली? वो लड़की जो इस वक्त मेरे शिकंजे में जकड़ी हिल भी नहीं पा रही, वो मेरी गर्दन तक पहुंचेगी? वो हिकारत अमीज़ लहजे में हंसा था। सुनो लड़की, अपने भाई को साफ और सीधे लफ्ज़ों में समझा दो, जोइशा सिर्फ और सिर्फ मोमिन की है और उसकी ही रहेगी, उससे दो सौ फीट के फासले तक रहे वो, उसने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा था। म, म, मगर तुम तो बीरबल हो और मोमिन तो कोई और, जोइशा ने डरते डरते हुए कहा था। नहीं, मैं तो मोमिन ही हूँ, बीरबल तो मर चुका है। मोमिन सीरियल क्राइम किलर, जिसके रास्ते में किसी ने आने की कोशिश की तो वो उसकी हड्डियां चटखा देगा, उसने शुरू में करख्त और फिर आखिर में चिंघाड़ते लहजे में कहा था। जोइशा वलीद खान अरसम सुल्तान चौधरी की थी और रहेगी। तुम मेरे भाई से उसकी मोहब्बत नहीं छीन सकते, उसने चैलेंजिंग अंदाज में कहा था। तुम्हें लगता है तुम इस डरपोक बुज़दिल चिड़िया को मुझसे बचा पाओगी जो अपने खौफ के मारे फौत होने को है? उसने अब फाहा का घुमा कर उसकी गर्दन पीछे से जकड़ते दीवार के साथ पिन किया था। दर्द की शिद्दत से उसकी आंखें लाल हुई थी, मगर अपना हौसला और हिम्मत उसने दोनों को नहीं हारने दिया था। जोइशा के आंसुओं में अब मजीद रवानी आई थी। फाहा की तकलीफ देखकर वो जानती थी इस वहशी दरिंदे बीरबल की पकड़ कितनी सख्त है। वो ये भी जानती थी कि वो जल्लाद ज़रा रहम नहीं खाता जुल्म करने में।
वो हाशिम वलीद खान की बहन है। एक बहादुर और निडर पुलिस ऑफिसर की बहन। बुज़दिली उसके खून में नहीं है। उसने गर्दन के दर्द को बर्दाश्त करते कहा था। बीरबल को उसकी आंखों में चमक और अल्फाज की मजबूती जहर लगी थी। जब ही उसे नीचे गिराते उसकी गर्दन पर पाँव रखा था गुस्से और तैश में। फाहा को लगा था अब उसके शहरुग दब जाएगी। प्लीज़ इसे कुछ मत कहो, छो, छोड़ दो इसे। तुम तुम जैसा कहोगे मैं वैसा ही करूंगी। उसने अपनी ड्रिप की निडल खींचकर निकालते बेड से उतरते बीरबल के पाँव में बैठते कहा था और रोते हुए उसका पाँव फाहा की गर्दन से हटाने की कोशिश की थी। तुम भीख नहीं मांगोगी ज़ोइशा, तुम अरसम सुल्तान चौधरी की होने वाली बीवी हो। फाहा ने घुटी घुटी आवाज़ निकालते हुए कहा था, जबकि उसके हर लफ्ज़ के साथ मोमिन का पाँव उसकी गर्दन में गहरे गिरफ्त जमा रहा था। वाओ, ननद और भाभी में क्या प्यार है। मगर अफसोस ये प्यार सिर्फ चंद पल ही कायम रह सकेगा जब अरसम को ज़ोइशा के कमरे से अपनी इकलौती बहन की लाश मिलेगी। हा हा हा, फिर तो वही अपनी बहन के कातिल से शादी नहीं करेगा और ज़ोइशा हमेशा हमेशा के लिए मेरी हो जाएगी। क्यों स्वीट हार्ट? एक हाथ से उसे खींचकर खड़ा करते उसके कमर में हाथ डाले अपने बराबर खड़ा किया था उसने ज़ोइशा को और वो बुरी तरह खौफजदा होती उसके लम्स से कराहत महसूस कर रही थी। छोड़ो उसे, वरना मैं जान से मार दूंगी तुम्हें। मेरे भाई की इज्जत पर हाथ डालने की हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी, यू ब्लडी बास्टर्ड। उसने पूरी जान से अपनी टांग चलाते उठने की कोशिश की थी मगर बेसुध रही थी उसकी कोशिश। छुड़वा कर देख लो, हिम्मत है तो। कहते वो अब ज़ोइशा के लबों पर अंगूठा रब कर रहा था। ज़ोइशा मारो इसे, धक्का दो, दूर हो जाओ। फाहा को अब उसकी रोती बिलखती खुद की हालत के सुपुर्द करती ज़ोइशा पर गुस्सा आ रहा था। हाँ ना ज़ोइशा, मारो मुझे, कम ऑन हिट मी। ज़ोइशा का बेजान हाथ पकड़कर अपने गाल पर मारते वो कह रहा था। हा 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 फाहा, उसने कभी मक्खी भी नहीं मारी होगी जो मुझे मारेगी। हा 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 ये खैर इसके होठों को आज खराज बनता ये वो दे लूँ मैं, तुम बस हमारे होट लम्हे एंजॉय करो। बेतासुर लहजे में कहते वो उसके होठों पर झुका था। रुको, क्या चाहते हो तुम? फाहा ने दर्द से बिलबिलाते चीखते हुए पूछा था। बीरबल के माथे पर नागवार बल आए थे। उसने खुद को कंपोज करते पीछे किया था। ज़ोइशा से शादी, बेतासुर जवाब दिया था। वो नहीं हो सकती। कुछ और चाहते हो तो वो बताओ। अब के उसकी आवाज़ मुश्किल से निकली थी।
इंटरेस्टिंग। तुम डीलिंग करना चाह रही हो मुझसे? ज़ोइशा को धक्का देकर दूर फेंका था। फ़ाहा को दूर दोनों हाथों से पकड़कर उठाकर अब वो अपनी गिरफ्त में ले चुका था। यही समझ लो, मैं अपने भाई की खुशी के लिए हर हद तक जा सकती हूँ। उसकी सख्त गिरफ्त को कमर पर महसूस करते वो अब उस दर्द से छुटकारा पाने की कोशिश करने के लिए और ज़ोइशा को उस दर्द से निजात दिलाने के लिए मफाहमत पर उतर आई थी। कुछ भी करोगी? उसके कान की लौ को उंगली और अंगूठे के दरमियान पकड़कर अपना पूरा जोर लगाकर उसने बुरी तरह मसल डाला था कि वो कर्रा उठी थी और आंसू बर्दाश्त के बावजूद बहने लगे थे। हाँ, तुम चाहोगे तो मैं तुम्हें बेनकाब नहीं करूंगी पुलिस के सामने। तुम चाहोगे तो मैं सब कुछ करूंगी मगर मेरे भाई ने इतने सालों बाद किसी की ख्वाहिश की है, उसे उसकी खुशी दे दूं। मामा बाबा के जाने के बाद तो वो कभी खुद के लिए जी ही नहीं पाया। प्लीज़ ज़ोइशा को छोड़ दो। उसने भर्राई हुई आवाज़ में कहा था। ज़ोइशा ने इस बहादुर लड़की की जरूरत जुर्रत को सलाम किया था जो बगैर किसी डर, किसी खौफ के इतनी अजियत के बावजूद उसकी आखिरी हद तक लड़ने को तैयार थी। ठीक है, ज़ोइशा दी तुम्हें, मगर उसके बदले में मुझे तुम चाहिए हो। बोलो, करोगी मुझसे शादी? मैं मोमिन हूँ, एक हिजड़ा। क्या तुम मुझसे निकाह करोगी? उसने कुछ देर खामोश रहने के बाद अपने दिमाग में उगल उगला ताना बाना बना था और फिर बड़ी तेज़ी से अगली चाल चलते उसके सामने अपनी बात रखी थी। क्या तुम तुम नामर्द हो? फ़ाहा ने बेयकीनी से कहा था। वही ज़ोइशा की समातों पर भी बम गिरा था। क्यों, तुम्हें मेरी आवाज़ से नहीं लगा कि मैं एक हिजड़ा हूँ? दूसरी जिन्स? उसने फ़ाहा को ज़मीन पर फेंकते घुटनों के बल उसके पास बैठते ताली बजाते हुए कहा था। फ़ाहा को खौफ आया था उससे, ये तय था। ये तय था कि वो हमेशा से बहादुर रही है, बहुत बहादुर, निडर भी, मगर उसे हमेशा इस तीसरी जिन्स से एक अजीब किस्म का खौफ आता था। अक्सर सिग्नल्स पर खड़े बहुत से हिजड़े कभी उसकी गाड़ी के पास आकर अपने मखसूस अंदाज में भीख मांगते थे तो वो कितनी देर अपनी आंखें बंद किए रखती, अपने कानों में उंगलियां उंगलियां डाल देती थी ताकि वो उन्हें देख ना सके, उनकी आवाज़ सुन ना सके। और जब कभी अकेली होती थी गाड़ी ड्राइव करते तो सिग्नल्स आने से पहले गाड़ी के शीशे चढ़ा देती थी और चाह कर भी गाड़ी से बाहर नहीं देखती थी। मगर अब वही तीसरी जिन्स उसके बिल्कुल करीब बैठी उसकी औसान खता कर रही थी। पहले वो जितना बहादुर बनी उससे लड़ रही थी, उससे मुफाहमत के रास्ते निकाल रही थी, अब उसका सच जानकर इतना ही डर सहम कर उससे पीछे को खिसकती दीवार के साथ बैठ गई थी। बीरबल ने उसके जिस्म में लग, लर, लर्जिश वाजी देखी थी और फिर उसकी आंखों में अपने लिए खौफ और नफरत देखते उसने उसके करीब जाते खींचकर थप्पड़ मारा था उसके मुंह पर के जोइशा ने अपने मुंह पर हाथ रखकर अपनी चीख को दबाया था अपने मुंह में, जबकि फाहा ने कांपते हुए अपना चेहरा अपने घुटनों में देते रोना शुरू कर दिया था। उसे लगा था अब उसकी उसका सांस बंद हो जाएगा। मेरा क्या कसूर है? मैं मैंने खुदा से नहीं कहा था मुझे हिजड़ा पैदा करे। नफरत होती है मुझे लोगों की आंखों में अपने लिए कराहत महसूस करते देखकर। बताओ बताओ तुम भी नफरत कर रही हो ना मुझसे? हाँ हाँ, पर तुम्हारी नफरत के बावजूद मैं पावरफुल हूँ, क्योंकि तुम मुझसे दूर जज्बे एक साथ रख ही नहीं रख रही हो, नफरत और खौफ। उसने उसके बालों से पकड़कर उसका सर ऊंचा करते हुए कहा था। प्लीज जाओ यहाँ से, फाहा ने बमुश्किल सांस लेते कहा था, जबकि खौफ से उसका चेहरा जर्द हो रहा था। ओके। कांधों को उचकाते वो उसके बाल झटके से छोड़ते उसके पास से उठा था और जोइशा का हाथ पकड़ पकड़ा था अपने हाथ में। जोइशा को कहीं नहीं लेके जाओगे तुम। वो अपना खौफ भुलाए अपने भाई की खुशी के लिए लड़खड़ाती उठी थी। तुमको तो खौफ आ रहा है ना मुझसे? वैसे भी हमारी डील फाइनल नहीं, मुझे मंजूर है, तुम जैसा कहोगे वैसा ही होगा, बस तुम जोइशा को छोड़ दो। उसने कांपते हाथों से जोइशा का हाथ उसकी गिरफ्त से छुड़वाया था और उसकी बात काटी थी। मैं कैसे मान लूं तुम सच कह रही हो और तुम मेरे साथ कोई दो नंबरी नहीं करोगी? बीरबल ने इत्मीनान ज़दा लहजे में कहा था, क्योंकि वो अब दो दो लड़कियों के दिमाग से खेलने जा रहा था, यानी अब वो एक तीर से दो निशाने लगाना चाह रहा था। तुम्हें कौन सी गारंटी चाहिए? कांपते लफ्ज़ फाहा के मुंह से निकले थे। तुम्हारे मरे हुए माँ बाप की कसम, और अगर तुम अपनी बात से मुकरी तो उन्हें कब्रों में तुम्हारे भाई की कब्र खुदवा कर उसे जहन्नुम वासिल करूंगा। उसने हतमी लहजे में कहा था। मुझे अपने मरे हुए माँ मामा बाबा की कसम है मोमिन, मैं अपनी बात से नहीं फिरूंगी। मैं तुमसे निकाह करूंगी, मगर मेरी भी एक शर्त है। उसके बाद तुम कभी किसी लड़की का कत्ल नहीं करोगे, कभी जोइशा की तरफ मुड़कर नहीं देखोगे। मेरे भाई की खुशी पर मेरी जिंदगी कुर्बान। उसने हिचकियों से रोते हुए बीरबल के चेहरे से घिन खाते हुए कहा था। दी जमानत, क्या याद करोगी? चलो अब सबूत दो मेरी बाहों में आकर मुझे अपनी बात का। उसने दोनों बाजू फैलाकर फाहा को अपनी तरफ बुलाया था। नहीं, ये तुम क्या कर रही हो? मत करो ऐसा फाहा, प्लीज छोड़ दो बीरबल इसे, जोइशा ने कहा था।
फ़ाहा को बीरबल की तरफ बढ़ते देखकर, क्योंकि वो जानती थी कि वो मोमिन नहीं बीरबल है। I will do everything for my brother. रोते हुए उसने पलट कर जोइशा की तरफ देखा था और फिर कांपते वजूद के साथ बीरबल के गले लगी थी, जिसे बीरबल ने तनफ़्फ़ुर से अपने वजूद के साथ भींचते उसकी कमर पर चुटकी भरते उसके गिर्द जानलेवा गिरफ्त करते उसे मज़ीद अज़ियत दी थी कि वो चीख उठी थी। क्या हुआ बेबी, कुर्बानी दी है तो भुगतो भी अब। कल तुम अपनी फुप्पो को लेकर हमारे घर आओगी रिश्ता मांगने। अगर कल तुम न पहुंची तो जोइशा भी तुम्हें अपने घर नहीं मिलेगी। कल रिश्ता कंफर्म होने की खुशी में ही तुम्हारे लबों का जाम पीऊंगा, वो भी तुम्हारी फुप्पो के सामने। एक बार फिर से उसकी कमर के पास चुटकी भरते झटके से उसे खुद से दूर फेंकते कहा था उसने। फिर स्लिंग करता जोइशा की तरफ देखता आंख विंक करता वो वहां से चला गया था। जोइशा मुंह पर मुंह पर हाथ रखे ज़ोरों ज़ोरों से रो रही थी। फ़ाहा ने मुड़कर उसकी तरफ देखा था और फिर उस तक पहुंची थी। शिश, चुप जोइशा, कुछ नहीं कहेगा वो अब तुम्हें। तुम मेरे भाई की अमानत थी और रहोगी। उसने उसके आंसू साफ करते उसको गले से लगाते हुए कहा था, जबकि वो खुद भी रो रही थी। तो तुम तुमने गलत किया, तुमने उसको ज़मानत क्यों दी अपनी? वो गंदा है। He he hurts me, he hurts you. वो मोमिन नहीं है, वो बीरबल है, मरा मरा हुआ बीरबल। वो मार देता है सबको। बीरबल, मोमिन, अरसम सब गंदे हैं। वो नाजुक जान फूट फूट कर रो दी थी। अरसम भाई गंदे नहीं हैं। He loves you. वो तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, तुम्हें खुद में समेट लेंगे, बचा लेंगे तुम्हें उन सब से। उसने उसके आंसू साफ करते हुए कहा था। मैं बचकर कैसे खुश रह सकती हूँ जबकि मैं जानती हूँ कि बदले में अरसम की बहन की ज़िंदगी ही बर्बाद कर रही हूँ। उसने चीखते हुए कहा था फ़ाहा से अलग होते हुए। तुम कसम खाओ जोइशा, तुम ये बात किसी से नहीं कहोगी। उसने तड़प कर कहा था। मैं किसी को मुश्किल में नहीं डाल सकती फ़ाहा। तुम और तुम्हारा भाई दूर रहो मुझसे, मेरी वजह से सब मुसीबतें पैदा होती हैं। बचपन में अगर मैं अपने मामा बाबा को उस जोकर को देखकर गाड़ी रोकने का न कहती तो आज शायद वो जिंदा होते, हमारे साथ होते। और अब मेरी वजह से तुम भी मुसीबत में आ गई हो। मत करो ऐसा, जाओ यहाँ से। उसने रोते रोते तकरीबन हाथ जोड़ते थे उसके सामने। मैं फैसला कर चुकी हूँ जोइशा, तुम हमारे ख़ानदान की इज्जत बनोगी हर हाल में, और अगर तुमने ये बात किसी को बताई तो मैं खुद को जान से मार दूंगी। फ़ाहा ने चेहरे पर चट्टानों जैसी सख्ती जमाते हुए कहा था। तुम समझ क्यों नहीं रही हो फ़ाहा? वो तुम समझो जोइशा, बात सिर्फ तुम्हारी नहीं है।
बात उन लाखों लड़कियों की है जिनकी जान दाँव पर लगी है। तुम नहीं जानती वो कितना बुरा सीरियल कितना बड़ा सीरियल किलर है। तुम नहीं जानती वो कितनी बेदर्दी से लड़कियों को मारता है। अगर मेरी एक ज़िंदगी बर्बाद होने से लाखों लड़कियों की जानें बच सकती हैं तो मुझे मंजूर है। देखो ज़ोइशा, लड़कियों को बहुत बुरी तरह मारता है, उनके हाथ पाँव काट देता है, कान काट देता है और कितनी अजियतें सहती होंगी, ये तकलीफ़ आज मैंने महसूस की है। वो तो कब का तुम्हें भी ऐसे मार चुका होता, मगर तुमको उसने क्यों नहीं मारा ये मैं समझ नहीं पाई। और अगर तुमसे मोहब्बत की वजह से उसने तुम्हें नहीं मारा तो वो तुमसे दस्तबरदार क्यों हुआ? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। उसने अपने बालों को नोचते हुए कहा था। क्या क्या ये सब मतलब वो हाशी वाला जो केस है उसमें ये उसने डबडबाती आंखों से फ़ाहा की तरफ देखते हुए कहा था। बस तुम वादा करो, तुम जो कुछ भी आज हुआ किसी को नहीं बताओगी। अगर बताया तो मेरा मरा हुआ मुंह देखोगी। उसने ठोस लहजे में कहा था। और हाँ, एक और बात, अरसम भाई बुरे नहीं हैं, बहुत अच्छे हैं। तुम बस एक बार मेरे कहने पर उन पर ट्रस्ट करके देखो। देखना ज़ोइशा, ये जो तुम में लेक ऑफ कॉन्फिडेंस है और ये जो डर है ना, ये मजबूत सहारा मिलते ख़त्म हो जाएगा। प्लीज़ ट्रस्ट मी। उसने उसका हाथ पकड़कर अपने हाथ में लेते उसका हाथ दबाते हुए कहा था। वो बुरे हैं, हर्ट करते हैं मुझे, मेरी नेक नेक पे हर्ट किया था, मुझे देखते ही गुस्सा हो जाते हैं। फ़ाहा मुझे मोमिन कहता फ़ाहा मुझे मोमिन कहता है मुझसे शादी करो, मुझे बीरबल कहता है मुझसे शादी करो, मुझे अरसम कहता है मुझसे शादी करो। सब के सब मुझे टॉर्चर करके मुझ पर ज़बरदस्ती हुक्म डालते हैं। मुझे बताओ फ़ाह, मैं क्या करूं? मैंने कोशिश की खुद को ख़त्म कर दूं, मैं मरी भी नहीं और सांसें लेते हुए मर मर के मैं थक गई हूँ। हर रोज़ एक नई मौत मंडलाती है मेरे सर पर। रोज़ रोज़ के मरने से बेहतर है एक बार ही मर जाऊं, मगर कैसे? उसके लफ्ज़ों में छुपा दर्द, तलखी और ज़िंदगी से हारा एहसास फ़ाहा ने दिल से महसूस किया था। तो इसका मतलब इसने खुद पर होते टॉर्चर की वजह से खुदकुशी की। वो किसी और को पसंद नहीं करती, फ़ाहा ने दिल में सोचा था। बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं। देखो ज़ोइशा, बीरबल मर गया है, तुमने बताया। जो अभी आया था वो मोमिन था, वो खुद बताकर गया है सीरियल किलर। ऐसे में एक बच्चे अरसम भाई ऐसे में एक बचे अरसम भाई। कोई बेवकूफ़ भी होगा तो वो तुम्हें यही मशवरा देगा कि एक सीरियल किलर के बजाय तुम अरसम भाई को चुनो। देखो, मैं इनकी साइड नहीं ले रही, मगर मैं तुम्हें समझा रही हूँ। क्या तुम मुझ पर ट्रस्ट कर सकती हो? उसने बड़े मान से उसकी आंखों में देखते हुए कहा था। उसके समझाने का अंदाज, उसकी बातों का अंदाज ज़ोइशा को उसमें मंतहा की झलक नजर आई थी।
अगर आज मंतहा उसके पास होती, उसके साथ होती तो वो भी ऐसे ही उसे समझाती। हाँ, मैं ट्रस्ट कर सकती हूँ तुम पर, उसने भीगी आंखों से फाहा की तरफ देखते कहा था, दिल में सोचते हुए कि अगर फाहा अरसम की बहन है और उसमें एहसासात हैं तो कहीं न कहीं अरसम में भी एहसासात और इंसानियत होगी और शायद ये इसी का वाकई गुस्सा हो। मैं वादा करती हूँ तुमसे ज़ोइशा, भाई कभी भी तुम्हें तकलीफ़ नहीं पहुँचाएंगे। बस तुम मेरे भाई को बहुत प्यार देना। बचपन से लेकर अब तक उन्होंने बस जिम्मेदारियां ही उठाई हैं, उनकी अपनी दिली ख्वाहिश कहीं दूर जा पड़ी है। अपनी ज़िंदगी की बजाय हर वक्त हमारी खुशियाँ ढूंढते रहते थे वो, और अब भी ऐसे ही हैं। तुम बस अरसम भाई को उनके हिस्से की हर खुशी, उनके हर दुख सुख में उनका साया बनकर रहना। जितनी मोहब्बत दोगी बदले में वो तुम पर जान वार देंगे। ऐसे हैं मेरे भाई। बाबा के बाद मेरे पास इस दुनिया का सबसे हसीन तोहफ़ा। उसने भर्राई आवाज़ में उससे अपने भाई की खुशियाँ मांगी थी, जबकि बदले में वो सर हिला गई थी। पता है, तुम मुझे बहुत क्यूट लगी हो, बिल्कुल कांच की नाजुक गुड़िया जैसी, जिसे हाथ लगाने का भी डर हो कि वो कहीं टूट ना जाए। और मैं हमेशा से ऐसी भाभी चाहती थी जिसको सब देखें तो दंग रह जाएं। ऐसे वैसे अरसम भाई की पसंद की दाद देनी पड़ेगी, उसने पुरजोश लहजे में कहा था। मगर फाहा तुम वो निकाह नहीं। बस ज़ोइशा, मैं अपनी ज़बान से नहीं फिर सकती। मैंने अपने मरे हुए माँ बाप की कसम खाई है और प्लीज़ इस बात को यहीं ख़त्म कर दो, उसने मन्नत भरे लहजे में कहा था। फाहा तुम यहाँ हो, मैं पूरे हॉस्पिटल में तुम्हें ढूंढ रही थी। सवेरा रंधावा ने दरवाज़ा नॉक करते ही अंदर आते हुए कहा था। ज़ोइशा कैसी हो बेटा, तबीयत कैसी है? वो उसके सर पर हाथ रखे पूछ रही थी और दिल में उसे और उसकी खूबसूरती को सराहा था। मैं ठीक हूँ आंटी, उसने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाते हुए कहा था। देखे फुप्पो, मेरी भाभी कितनी प्यारी है, फाहा ने खुश होते हुए कहा था। माशाअल्लाह, बहुत बहुत ज़्यादा प्यारी है हमारी अरसम की पसंद जो है, उन्होंने नज़र उतारते लहजे में कहा था। अच्छा बेटा, अब आप रेस्ट करो, फिर मिलते हैं जल्द इंशाअल्लाह। आ जाओ मार्शू, वो मुस्कुराते हुए ज़ोइशा से कहती फाहा को आने का इशारा करके चली गई थी। ओके ज़ोइशा, डरना बिल्कुल नहीं, मैं संभाल लूँगी इंशाअल्लाह, सब ठीक हो जाएगा। बी ब्रेव। उसके चिक्स पर चुटकी चटाचट प्यार करते वो भी बाहर निकल गई थी। So this is the end of today's episode. Stay connected for more and please do subscribe and like my channel for motivate me.